गो नमस्कार दोस्तों इस वीडियो में आज रिक्सा के बारे में यदि आपने इरिक्सा के लेने के बारे में आपको इसकी सबसे पहले उसकी पूरी information जानने होगी आप उसके पूर्चिस करेंगे तो यह आपके लिसे बहुती बेनीप्रेटयों तो आज अपने से वीडियो में बात करने वाले ए रिक्षा जो कि मैंडरा ने लौ्च कर दिया है यह Alpa Mini Electric रिक्षा जो कि बहुत ही लाजवाब और इसके हूँ सारे एस्पेशिकर्टिकरिक्षं में आपको इस वीडियो में किलियर करवाऊंगा तो प्लीज वीडियो को पूरा देखना सब्सक्राइब किजिए माई आइटेंग मस्ती को और बेल आइगंटी को फेस कर दीजिए जिसके आने वाले वीडियो की नोटिविशन आपको मिलती रहे दोस्तों पहले बात करना चाहू में सीटिंग केपिसेटी की तो 4 प्लस 1 या कहें 4 सवारी फ्लस 1 ड्राइवर इसमां आप आराम से कंपलेटी बेट सकते हैं को जिस तरीके से कंपलेट किया गया इसकी जो सीटाइट और जिस तरीके से जो कंपक्रेबल बनाये गया है बहुत ही लाजवाब ए इंस दो कि आई एंट बेटरी मिलेगी जो कि बहुती लाजवाब रहेगी इसको चार्जिंग फूल होने में कितना टाइम लगेगा इससे भी मैं आपको कम्प्लेटली जानकरी बताता हूँ इसको फूल चार्जिंग होने में 2 hours 3 minutes का समय लगेगा जो कि मेरे सबसे बहुती लाजवाब है या कहिए 2 घंटा 30 मिनिट में completely फूल चार्जिंग हो जाएगा जो कि एक E-RXA के तरीके से देखा जाए तो बहुती बहुती लाजवाब है E-RXA की warranty की में बात करना चाहूं तो 2 years इसकी warranty रहेगी जो कि बहुती लाजवाब रहेगी इसकी battery life की बात की जाए तो 5 years इसकी battery life रहेगी और इसकी top speed की में बात करना चाहूं तो 25 km per hour से इसकी top speed है जो कि एक E-RXA के तरीके से बहुती लाजवाब है अब बात करना चाहूं हूँ हमें इसकी रेंज की, तो इसको एक बार charging करने पे चले आपको 85% किलोमेटर जो कि charging की बात कर ली जाए तो लगबग ये एक यूनिट में 85% charging हो जाएगी जूकि एक युनिट आपको लगबग चार से पांच रुपई की लगती है तो उससे आप अंदाज लगा सकते है कि एक रुपई में कम से कम 15 से 20 किलोमेटर चल डिये जो कि बहुत ही लाजवाब माईलेज माना गया है इसका दोस्तों इसके अलावएदि आपको कोई प्रोब्लम आए तो प्लीज कमेंट बोक्स में लिखना मैं आपकी हर कमेंट का रिपलाई दूँआ वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर देना चेनल पर नए हो तो प्लीज सब्सक्राइब कर ले